Hello everyone, welcome to my channel Mohit sir's lecture. बच्चों, आज मैं आपके लिए class11 से जो आपका थर्ड चैप्टर है फंक्शंस, उसका पार्ट फोर्थ लेके आया हूँ। मैंने domainandrange जो निकालना सिखाया था आपको फंक्शंस के, उसके पार्ट थ्री तक मैंने पहले ही अपलोड कर दिया। आई थिंक पार्ट थ्री या पार्ट टू जो भी है मैंने पहले ही अपलोड कर दिए हैं। आज मैं आगे के आपको और जो फंक्शंस होते हैं उनके domain और रेंज निकालना सिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चंस दिए हैं स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, find the domain of the function. एक फंक्शन दिया है, उसका आपको domain फाइंड करना है सिर्फ, इसमें रेंज नहीं पूछी है, सिर्फ आपको domain पूछा गया है इस क्वेश्चन में कि इसका domain फाइंड आउट कीजिए। आपको फंक्शन क्या दिया हुआ है मैं लिख देता हूँ, f x is equals to, f x is equals to log, ठीक है। कहने का मतलब ये लॉगरिथम वाले फंक्शंस हैं, और जो मैंने इससे पहले आपको कराए हैं वो सिंपल वाले, फ्रैक्शन वाले, मॉड्यूलस वाले, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन वाले सब करा दिए हैं। अब ये लॉगरिथम वाले बचे हुए हैं, ठीक है। Log four, log base five, log base three, eighteen x minus x square, eighteen x minus x square minus seventy seven, ये दिया हुआ है स्टूडेंट्स, ठीक है, ये दिया हुआ है। देखिए log base four, log base five, log base three, eighteen x minus x square minus seventy seven, इसमें आपको इस फंक्शन का क्या करना है, domain फाइंड आउट करना है। स्टूडेंट्स domain का मतलब है आप x की क्या क्या वैल्यूज इसमें पुट यहाँ पे कर सकते हैं जिसके लिए फंक्शंस के फंक्शन कैसा हो, डिफाइंड हो, ठीक है। आपको यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ समझनी पड़ेगी, लॉगरिथम का जो है जो है रूल होता है कि log x base a, log x base a, log यहाँ देख सकते हैं log x base a, base में क्या है, ए चल रहा है, समझ रहा है, ई नहीं आ रहा है, एक्सपोनेंशियल नहीं है, बेस में क्या चल रहा है, ए, कांस्टेंट वैल्यू। तो ये जो log x base a जो डिफाइंड होते हैं वो तभी सिर्फ डिफाइन होते हैं जब x is greater than zero होता है। तो आप एक लाइन लिखेंगे log x base a is defined, ये जब ही डिफाइन होगा for all x is greater to zero, is greater than zero. ये जब ही डिफाइन होगा जब यहाँ पे x हमेशा जीरो से बड़ा आएगा, इस फॉर्म में अगर है तो, ठीक है। अब आप इसे ध्यान से देखिए, ये इसी फॉर्म में, दो मिनट सोच के देखिए, अपने मन में रखिए log base a, ये मैं इससे कंपेयर अगर मैं यहाँ से करूँ या इसको इससे कंपेयर करूँ तो log base a, ये x जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो स्टूडेंट ये log base a है तो ये वाला जो पार्ट है ये क्या होना चाहिए, पूरा जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। यानी कि log base five, Log base three eighteen x minus x square minus seventy seven should be greater than zero. सही है ना, गलती तो नहीं है कोई। दूसरी चीज यहीं पे मैं साथ में चलाता हूं एंड, यहाँ पे अगर आप देखें इसको कंपेयर करें तो स्टूडेंट लॉग बेस ए, यही तो है लॉग बेस ए और ये एक्स है, तो ये वाला एक्स वाला जो पार्ट है वो भी क्या होना चाहिए, जीरो से बड़ा होना चाहिए। क्लियर हो पा रहा नहीं हो पा रहा? यहाँ पे कंपेयर किया लॉग ए तो पूरा बेस एक्स जो है जीरो से बड़ा, और यहाँ पे कंपेयर किया लॉग बेस ए तो ये एक्स जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए आपको पता है कि जब भी यहाँ पे लॉग होता है और ये उधर जो है ट्रांसफ़र होगा तो जो बेस होता है वो इसको अपनी पावर में ले लेता है। कहने का मतलब यहाँ पे ये लॉग बेस में थ्री एटीन एक्स, ये तो ऐसा ही बचेगा एज इट इज, लेकिन जब ये लॉग उधर जाएगा यहाँ पे तो ये जो बेस होता है, जैसे यहाँ पे बेस फाइव है तो ये इसको अपनी पावर में ले लेता है, ये रूल होता है, ठीक है। बेस तो यहाँ पे जाके जो है यहाँ वैल्यू बन जाएगा और इसको जो ये वैल्यू है उसको पावर में ले लेगा, ये लॉग का रूल होता है। अब फाइव टू दी पावर ज़ीरो, चलो मैं आगे लिख देता हूँ, वैसे आप सबको पता होगा, मैं एक स्टेप बचा लेता हूँ स्टूडेंट्स ताकि आपका टाइम बचे। फाइव टू दी पावर, ये यहाँ पे जाके फाइव टू दी पावर ज़ीरो है, फाइव टू दी पावर ज़ीरो क्या होता है, वन, किसी की भी पावर ज़ीरो उसकी वैल्यू क्या होती है वन, तो मैंने डायरेक्टली वन लिख दिया। अब ये लॉग बेस थ्री है तो जब ये इधर अब जाएगा तो थ्री की पावर क्या हो जाएगी, वन, ठीक है ना भाई, थ्री की पावर वन ही तो हो जाएगी, थ्री उधर जाएगा, इसको ये जो वैल्यू होती है उसे अपनी पावर में ले लेगा। अब स्टूडेंट्स ये देखिए माइनस का एक्स स्क्वायर है, उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा, एटीन एक्स है उधर जाके नेगेटिव हो जाएगा, माइनस सेवेंटी सेवन है उधर जाके पॉजिटिव, और सेवेंटी सेवन और थ्री टोटल पॉजिटिव एट्टी, लेकिन साइन कैसा आ जाएगा, ये यहाँ ग्रेटर चल रहा है, जब ये सारे टर्म उधर जा रहे हैं तो ये लेस देन के ज़ीरो। आप भले आप चाहे तो इधर ले जाके देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, गलती नहीं होगी, ठीक है, आप देख सकते हैं। अच्छा इसको तो हम चलाना ही भूल गए, यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है उधर जाके पॉजिटिव, एटीन एक्स उधर जाके नेगेटिव, और ये फिर से पॉजिटिव, और ये भी लेस देन ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स, ये वाला पार्ट उधर जाके दोनों जो है हो गए। अब यहाँ से अगर हम इसको स्प्लिट करें तो eleven x minus seven x plus seventy seven is less than zero, यहाँ से x common, x minus eleven minus seven common, x minus eleven is less than zero, x minus eleven आ गया और एक एक्स माइनस सेवन आ गया लेस देन ज़ीरो, ठीक है। अगर मैं इसके फैक्टर्स करता हूँ तो एक्स माइनस एक तो स्टूडेंट्स आ जाएगा एट और एक आ जाएगा एक्स माइनस टेन। अब प्लीज़ मिडिल टर्म स्प्लिटिंग आप कर लीजिएगा, क्योंकि आप टेंथ क्लास में खूब धुआंधार मिडिल टर्म स्प्लिटिंग सीख के आए, नाइन्थ टेंथ से सीखते आ रहे हैं आप।
इसको तोड़ूंगा तो एट एक्स और टेन एक्स, तो मैंने डायरेक्टली यहाँ पे सॉल्व करके लिख दिया है ए एक्स माइनस एट और एक्स माइनस टेन, यही बचेगा, आप करके देख लीजिएगा, ठीक है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों, मैं कर तो देता लेकिन आप कर सकते हैं, मुझे पता है। अब क्या करें, अभी इंटरवल फाइंड करने हैं, ख़त्म नहीं हुआ है, ध्यान से देखिएगा। मैं सिर्फ अभी इस पार्ट को रब कर दूं क्योंकि मैं इसके लिए अब जो नंबर लाइन रियल लाइन बनती है जिस पे हम इंटरवल्स निकालते हैं वो मैं आपको अब दिखा रहा हूँ, जो मैंने लीनियर इनइक्वेशंस में आपको सिखाया था, ठीक है। देखिए इसकी नंबर लाइन मैं यहाँ बना देता हूँ और इसकी मैं यहाँ बना देता हूँ, ठीक है। क्या करते थे इन्हें सॉल्व करने के लिए लीनियर इनइक्वेशन में क्या बताया था, क्रिटिकल पॉइंट, दोनों को जीरो के इक्वल रखते हैं। जब दोनों को जीरो के इक्वल रखेंगे तो एक एट आएगा, एक टेन आएगा, एट और टेन। अगर आपने मेरी पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो पहले मेरी लीनियर इनइक्वेशन की वीडियो देखिए और जो मैंने इसके पहले वाले पार्ट्स अपलोड किए हैं वो देखिए, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे तो क्या आएगा, सेवन और इलेवन। चलो एक तरफ से ही कर देते हैं, पहले से देखिए। यहाँ पे मैंने बताया था टेन से जब भी कोई बड़ी वैल्यू इसमें रखेंगे तो ये दोनों कैसे आएंगे, प्लस। वैसे भी रूल होता है राइट मोस्ट पार्ट हमेशा पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव। चाहो तो एक बार और बता देता हूँ, पता नहीं आपने वीडियो पहली देखी या नहीं। टेन से बड़ा इन दोनों में कोई भी रख के देखो, पॉजिटिव पॉजिटिव, इसीलिए टेन और एट के बीच में कोई वैल्यू रख के देखो, नाइन यहाँ रखोगे तो nine minus ten negative, nine minus eight positive, negative positive negative. फिर छोटा रखोगे एट से छोटा सेवन, दोनों में सेवन रख के देख लो पॉजिटिव। ऐसे ही वहाँ देखेंगे तो ये भी पॉजिटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा और ये पॉजिटिव आएगा। अब स्टूडेंट्स हम लोग कैसे इंटरवल्स को जो है चूज़ करते हैं, यहाँ के साइन से। ये साइन कैसा है, लेस देन ज़ीरो, यानी कि नेगेटिव वाला रीजन लेना है। नेगेटिव इसमें क्या आ रहा है, तो आप लिखेंगे x belongs to eight comma ten. क्यों, नेगेटिव रीजन एट से टेन है, लेकिन यहाँ पे साइन कैसा है, सिर्फ लेस देन, इक्वल का साइन तो नहीं है ना इसके नीचे। जब इक्वल नहीं है तो दोनों पे ओपन ब्रैकेट लगेगा, कहने का मतलब एट और टेन को इंक्लूड नहीं करेंगे। अच्छा यहाँ पे क्या है, x belongs to सेवन और इलेवन। क्यों, यहाँ पे सेवन और इलेवन के पास भी हमें कैसा लेना है, लेस देन का साइन है, नेगेटिव वाला लेना है, नेगेटिव रीजन यही आ रहा है भाई, यहाँ भी तो नेगेटिव का ही है लेकिन इक्वल नहीं है, इसलिए दोनों ओपन इंटरवल। अब इन दोनों में से हमें अलग-अलग सॉल्यूशंस मिले हैं, तो इन दोनों में जो कॉमन पार्ट होगा वो इसका domain कहलाएगा। अब इन दोनों में से भी कॉमन छांटिए। देखिए अगर मैं बात करूं, यहाँ एट से पहले सेवन होगा और टेन के बाद इलेवन होगा, होगा ना। ये तो कह रहा है कि भैया ये वाला रीजन आएगा एट से टेन, और ये वाला कह रहा है सेवन से इलेवन, मतलब पूरा यहाँ से यहाँ तक, तो सॉरी सेवन से इलेवन यहाँ से यहाँ तक। अब देखना जरा, एक सेवन से इलेवन है, एक एट से टेन है, तो दोनों में इंटरसेक्शन कॉमन पार्ट कौन सा मिल रहा है, एट से टेन। देयरफॉर जो domain हो जाएगा स्टूडेंट्स वो हो जाएगा एट से टेन, ठीक है, समझ में आ गया। दोनों पे ओपन इंटरवल क्योंकि दोनों को इंक्लूड नहीं किया है, क्लियर। चलिए तो domain ये समझ में आ गया। दूसरा ये आपका लॉगरिथम फंक्शन का था और मैं आपको इस वाले पार्ट में सिर्फ लॉगरिथम वाले ही बताऊंगा, ठीक है। फिर इसके बाद में जो अगला वीडियो और मैं लेके आऊँगा आपके लिए, उसमें रेंज वगैरह निकलवाऊंगा और domain भी निकलवाऊंगा, वो मैं आप लोगों के लिए जो है मॉड्यूलस फंक्शंस के भी लेके आऊँगा। सेकंड पार्ट फंक्शन दिया है f x is equal to one upon log base ten one minus x, ठीक है, one upon log one minus x base ten plus under root of x plus two, ये दिया हुआ है स्टूडेंट्स, ये आपको फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है। आपको domain निकालना है, सिर्फ इस क्वेश्चन में भी domain पूछा है। तो देखिए वैसे ही मैं आपको बता दूं तो लॉग का कोई भी फंक्शन हो हमेशा उसकी जो वैल्यू होगी वो हमेशा ज़ीरो से बड़ी ही आती है, हमेशा पॉजिटिव आती है। तो रेंज तो उसकी पहले वाले क्वेश्चन में भी और इसमें भी रेंज हमेशा ज़ीरो से बड़ी रहेगी, ठीक है। लॉग में नेगेटिव वैल्यू नहीं आती है। domain क्या कहलाते हैं, देखिए अभी मैंने आपको एक रूल बताया था कि लॉग एक्स बेस ए कब डिफाइन होगा, जब यहाँ पे ये जो एक्स है वो कैसा होगा, ज़ीरो से बड़ा। मेरी बात समझ में आ पा रही है ना? आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, चलो मैं लिख देता हूँ वरना आप कहेंगे सर ने आधा अधूरा बताया है। Log one minus x base ten कब डिफाइन होगा, is defined for all जब वन माइनस एक्स जो है ग्रेटर देन ज़ीरो। जब वन माइनस एक्स ज़ीरो से बड़ा होगा, यानी कि वन माइनस एक्स ज़ीरो से बड़ा होगा तो स्टूडेंट्स एक्स उधर जाके छोटा हो जाएगा, यानी कि एक्स वन से छोटा होगा। इनइक्वलिटी के साइन तब तो आ गए होंगे, वन इज ग्रेटर और ये एक्स उधर जाएगा तो उल्टा पढ़ो x is less than one, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है वो भी सुन लीजिए, एंड ये डिफाइन होगा जब ये चीज़ ज़ीरो से बड़ी होगी, बहुत अच्छी बात है, लेकिन log one minus x base ten zero के इक्वल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये ज़ीरो के इक्वल हो गया तो something upon zero not define हो जाएगा, यानी कि log one minus x base ten should be not equals to zero. ये छोटा तो नहीं दिख रहा है, मैं बड़ा बना देता हूँ, किसी को छोटा दिख रहा हो ये लीजिए, अब तो क्लियर है, ठीक है। ये ज़ीरो के इक्वल भी नहीं होना चाहिए पूरी वैल्यू। अब स्टूडेंट्स अभी बताया था मैंने आपको, जब ये उधर ट्रांसपोज होगा, उधर जाएगा, तो ये जो बेस होता है टेन वो इसे अपनी पावर में ले लेगा, यानी कि ten to the power zero. One minus x is not equal to one, ten to the power zero मतलब वन, वन से वन कट गया, minus x is not equal to zero and x is not equal to zero. यहाँ से एक चीज़ और पता चल गई, एक्स जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ये कह रहा है एक्स वन से छोटा होना चाहिए। ये दो कंडीशन सिर्फ ये बता रहा है। अब तीसरी वो एंड, अब इधर आ जाइए, ये जो एक्स प्लस टू है स्टूडेंट्स ये ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा ही होना चाहिए। क्यों? रूट चल रहा है, रूट में नेगेटिव वैल्यू डिफाइन नहीं होती, तो ये कब डिफाइन होगा? जब ये वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी आएगी। कहने का मतलब ये वैल्यू माइनस टू से बड़ी या उसके इक्वल हो सकती है, उधर जाके माइनस टू हो जाएगा। तो क्या क्या इसके रीजन आ गए? रीजन, domain, हाँ भाई कॉमन देखें, चलिए मैं एक लाइन पे दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये कह रहा है वन से छोटा, वन ये रहा, वो कह रहा है माइनस टू से बड़ा, माइनस टू ये रहा, माइनस टू से बड़ा वन से छोटा, इधर चल रहे हैं। लेकिन ये कह रहा है ज़ीरो के इक्वल नहीं, सपोज ये ज़ीरो है तो इसको इसने मना कर दिया है, ज़ीरो लेना नहीं है। माइनस टू से बड़ा इधर बढ़ेगा, वन से छोटा इधर बढ़ेगा, ज़ीरो नहीं लेना है। तो एक तरीके से कॉमन रीजन तो माइनस टू से लेके वन तक आ गया, लेकिन ज़ीरो नहीं लेना है, इसे छोड़ना है। तो क्या हो गया domain, minus two comma zero union zero comma one. अब आप कहेंगे ऐसे कैसे लिखा है, किसी पे क्लोज्ड किसी पे ओपन। एक्स के माइनस टू वाले के नीचे क्या लग रहा है, इक्वल का साइन, तो माइनस टू क्या होगा, क्लोज्ड ब्रैकेट, इंक्लूड करना पड़ेगा। डार्क कर देता हूं इसे, ठीक है, क्यों इक्वल का लग रहा है ना। जीरो को नहीं लेना है, न लेने पर उसे छोड़ते हैं और छोड़ते हैं तो ओपन इंटरवल। पहले इनको, अब देखो जीरो न लेने की वजह से इस जीरो ने माइनस टू से वन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, पहला माइनस टू से जीरो और फिर जीरो से वन, लेकिन इस जीरो को छोड़ना है, छोड़ना मतलब ओपन इंटरवल, ठीक है। तो माइनस टू से एक जीरो हो गया और फिर जीरो से लेके वन तक हो गया, लेकिन जीरो में दोनों पे ओपन है क्योंकि जीरो लेना नहीं है। अच्छा फिर वन पे क्यों ओपन है, क्योंकि x is less than one, इसके नीचे इक्वल का साइन नहीं है तो इसका मतलब वन को नहीं लेंगे, नहीं लेंगे, इसीलिए ओपन इंटरवल है। समझ में आ गया? तो ये आपका Logarithmfunctions वाला खत्म हो गया स्टूडेंट्स, ये आपका क्लियर हो गया। चलिए, तो ये जो थे इसमें आपके ये वाले जो टाइप थे वो थे Logarithmfunctions वाले। अब जो मैं आप लोगों के लिए एक और अगला टाइप लेके आऊँगा वो मॉड्यूलस फंक्शन के लाऊंगा, जिसमें मैं आपको domain और रेंज और फिर मैं आपके लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के और जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है वो लेके आऊँगा। तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो स्टूडेंट्स प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.